Hello dosto, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि bahupad ka bhag kaise dete hai। अगर आपको bahupad ka bhag देने नहीं आता है तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अगले किसी भी वीडियो को नहीं देखना चाहोगे, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस आप ध्यान से देखते रहना, आपके ही लैंग्वेज में, आपके ही भाषा में आपको सिखाएंगे। तो यहाँ पे कुछ बहुपद दिए गए हैं, जैसे x प्लस वन से भाग देना है three x square plus x minus one में। तो हम इस बहुपद को कैसे भाग देंगे इस बहुपद से इस बहुपद में, तो वही चीज़ आप आज हम देखेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको जानना होगा किसको भाज्य बोलते हैं, किसको भाजक बोलते हैं, किसको भागफल बोलते हैं, किसको शेषफल बोलते हैं, ठीक है। तो देखो हम बता देते हैं, सबसे पहले जिससे हम भाग देते हैं उसको हम लोग बोलते हैं भाजक, और जिसमें भाग लगाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं भाज्य, और जो मेरा इधर आता है भाग देने के बाद उसको बोलते हैं भागफल, और यहाँ जो बच जाता है देने के बाद, जो कटता नहीं है पूरा पूरा, उसको बोलते हैं शेषफल, ठीक है। तो इस बहुपद में आपको इस बहुपद से इस बहुपद में भाग लगाना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि भाजक के पहले पद से भाज्य के पहले पद में आपको भाग लगाना है। तो भाजक का पहला पद यक्स है, यक्स से भाग लगाना है भाजक के पहले पद में, मतलब थ्री एक्स स्क्वायर में। तो आप यहाँ पे इधर रफ इधर रफ कर लेते हैं। जैसे मान लो थ्री एक्स स्क्वायर में आपको भाग लगाना भाग लगाना है यक्स से, ठीक है। तो अब सबसे पहले आपको इसका जानना होगा कि थ्री एक्स स्क्वायर का मतलब होता क्या है। तो थ्री एक्स का स्क्वायर, थ्री एक्स स्क्वायर का मतलब होता है three into x into x, क्योंकि एक्स का स्क्वायर मतलब एक्स गुना एक्स, ठीक है, बट्टा में क्या हो जाएगा एक्स। अब देखो एक्स से एगो एक्स कैंसिल हो जाएगा, आपके पास बचा क्या थ्री एक्स। तो जो बचता है उसको हम लोग लिख लेते हैं भागफल में यहाँ पर थ्री एक्स, ठीक है। अब देखो थ्री एक्स जो आपका आंसर आया, भागफल आया, तो सॉरी भागफल आया, तो भागफल थ्री एक्स से आपको जो भाजक भाजक है ना उसमें आपको गुना करना होगा। तो थ्री एक्स से भाजक जो एक्स प्लस वन है दोनों में गुना करना होगा। तो एक्स प्लस वन को थ्री एक्स से गुना करवाओगे तो आप इस तरह का गुणनखंड सीखे होगे, अगर नहीं सीखे हो तो देखो थ्री एक्स से पहले एक्स में गुना करवाएंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, उसके बाद ये प्लस, इसके आगे प्लस का चिन्ह, इसके आगे गुना का चिन्ह, तो प्लस गुना प्लस करोगे तो प्लस मिल जाएगा। थ्री एक्स से एक में गुना करोगे तो थ्री एक्स हो जाएगा, यानी कि थ्री एक्स से एक्स प्लस वन में गुना करने पर आपको आया three x square plus three x, ठीक है। अब उसके बाद अगले स्टेप में आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक लाइन खींच लेना है, ठीक है। अब उसके बाद इसमें एक और चीज़ करना है। देखो सबसे नीचे जो आपका आंसर आया ना, इससे इसमें जो गुना की उसका जो आंसर आया उसके नीचे आपको क्या करना है कि इसका साइन को चेंज करना है, यानी जो प्लस होगा उसको माइनस करना है, जो माइनस होगा उसको प्लस करना है। फिलहाल अभी यहाँ पे प्लस दोनों है तो यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे हमको अपने से क्या कर देना है माइनस, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ पे क्या कर देना है माइनस। अब देखो ये जो बीच वाला जो था पहले से ना प्लस प्लस, अब इसका कोई मतलब नहीं रह गया, अब हम इसको लेकर चलेंगे माइनस माइनस को, ठीक है।
तो ऊपर देखो थ्री एक्स स्क्वायर है और नीचे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, तो थ्री एक्स स्क्वायर में से माइनस थ्री एक्स को घटाओ, थ्री एक्स स्क्वायर को घटाओगे तो ये दोनों के दोनों कैंसिल हो जाएगा, मतलब जीरो आएगा, ठीक है। तो इसको छोड़ दो। अब देखो यहाँ पर यक्स है और यहाँ पे माइनस थ्री एक्स है, मतलब ये प्लस में और ये माइनस में, तो दोनों घटेगा। तो यक्स में से थ्री एक्स घटाओगे तो क्या आएगा आपका, माइनस टू एक्स आएगा, क्योंकि दोनों एक जाति का है, इसके पीछे एक्स है तो इसके पीछे भी एक्स है, इसके आगे कुछ नहीं तो एक है, तो एक में से तीन घटाओगे तो माइनस दो आएगा और एक्स है तो एक्स लिखेंगे, उसके बाद आगे माइनस वन है तो माइनस वन लिख लेंगे। अब देखो जो प्रोसेस इसमें किए थे वही प्रोसेस हम इसमें भी करेंगे, यानी कि भाजक के पहले पद से भाज्य के पहले पद में हमको भाग लगाना है। तो भाजक का पहला पद एक्स है तो एक्स से भाग लगाना है भाज्य के पहले पद में, तो ये माइनस टू एक्स है, तो यहाँ पे माइनस टू एक्स लिख लेंगे। अब देखेंगे माइनस टू एक्स का मतलब क्या होता है, तो माइनस टू इंटू एक्स बट्टा एक्स कर लेंगे, ठीक है ना। तो एक्स से एक्स कैंसिल होगा तो क्या बचा आपके पास, माइनस टू, जो बचेगा उसको हम लोग लिख लेंगे भागफल में, ठीक है। अब माइनस टू एक्स से वापस एक्स प्लस वन में मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे हम गुना करके देखते हैं एक्स प्लस वन जैसे यहाँ पे किए तो वही काम इसमें भी करना है, सेम प्रोसेस होता है। तो माइनस टू एक्स से एक्स प्लस वन में गुना करना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेंगे। अब देखो इसमें सबसे पहले आपको एक नॉलेज होना चाहिए कि ये प्लस गुना प्लस करते हैं तो आपका ये मिलता है प्लस, ठीक है। उसी तरह प्लस माइनस गुना प्लस करते हैं तो ये मिलता है आपका प्लस माइनस माइनस, ठीक है। ये चीज़ आपको याद होना चाहिए, माइनस गुना माइनस करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, प्लस। ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आपको ये समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखो ये माइनस टू एक्स है और हमको गुना करना है एक्स प्लस वन में, तो सबसे पहले इससे इसमें गुना करते हैं, तो ये माइनस पहले साइन का गुना करो, माइनस और इसके आगे प्लस, तो माइनस गुना प्लस करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस गुना प्लस करोगे तो माइनस मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे माइनस लगा लेना है। अब दो दो है और यहाँ पे यहाँ एक्स है, तो दो से एक्स में गुना करोगे तो दो एक्स मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद इससे अब इसमें गुना करना है तो माइनस दो एक्स से गुना कर, पहले साइन का गुना करो, माइनस से प्लस में गुना करोगे तो प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, और दो से एक में गुना करोगे तो दो हो जाएगा, ठीक है। अब जो बच्चे जो आया आंसर इसको आपको कहाँ लिख देना है, इसके नीचे, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू एक्स और माइनस टू, ठीक है। अब यहाँ पे एक लाइन खींच देना है। अब अभी क्या बताया कुछ देर पहले, इसका साइन चेंज करना होता है, जो आंसर आया गुना करने के बाद तो उसका साइन चेंज करना है। तो यानी कि क्या करना है, ये माइनस है तो यहाँ पे आपको क्या कर देना है प्लस, ये माइनस है तो यहाँ भी क्या कर देना है आपको प्लस। अब माइनस दो एक्स में से प्लस दो एक्स घटाओगे तो क्या हो गया कैंसिल, ठीक है। अब देखो आगे माइनस एक है और यहाँ पे प्लस दो है, इस बीच वाले चिन्ह को भूल जाना, आपको पहले ही बता चुके हैं। तो माइनस एक में से प्लस दो घटाओगे तो बड़ा वाला संख्या का साइन प्लस है तो प्लस ही रहेगा, तो एक में से दो घटाओगे तो एक मिलेगा, ठीक है ना।
ये आपका आंसर हो गया। ये आपका देखो भागफल आपका इसमें देखो भाग, अगर परीक्षा में पूछता है कि भागफल और शेषफल लिखे तो भागफल आपका आ गया थ्री एक्स माइनस टू और शेषफल आपका क्या आ गया, शेषफल आपका वन आ गया। ये आपका आंसर है, ठीक है। इस तरह से इस सवाल को बहुत ही आसानी से बना सकते हो। एक और हम सवाल आपको बता देते हैं, अगर इस सवाल सवाल से आपको समझ में नहीं आया होगा तो अगला एक सवाल आपको और बता देते हैं, ठीक है। तो चलो अगला सवाल को देखते हैं। तो अगला सवाल है यहाँ पर यक्स प्लस वन से भाग देना है यक्स के पावर तीन प्लस वन में, ठीक है। तो प्रोसेस वही रहेगा, सेम प्रोसेस। तो इसको भाजक बोलेंगे, इसको भाज्य बोलेंगे, ठीक है। तो भाजक के पहले पद से भाज्य के पहले पद में आपको भाग लगाना है, यानी कि इधर रब कर लेते हैं, यक्स क्यूब में आपको यक्स से भाग देना है, ठीक है। तो यक्स क्यूब का मतलब क्या होगा, x into x into x, तीन बार यक्स का पावर तीन है तो यक्स गुना यक्स गुना यक्स कर लेंगे, बट्टा में क्या लिखेंगे यक्स। अब देखो एगो यक्स से एगो यक्स कैंसिल हो गया तो आपके पास क्या एगो यक्स बचा, यक्स गुना यक्स मतलब यक्स स्क्वायर, ठीक है। अब जो बचेगा उसको आपको कहाँ लिखना है, भागफल में, तो आप यहाँ पे लिख लो भागफल में, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है कि जो भागफल आया एक्स स्क्वायर उससे आपको रिटर्न गुना करना है किसमें, भाजक में, यक्स प्लस वन में। तो यक्स प्लस वन में भाग गुना करना है आपको यक्स स्क्वायर से, ठीक है। तो यक्स स्क्वायर से गुना करोगे पहले यक्स में, तो यक्स स्क्वायर से यक्स में गुना करोगे तो यक्स का पावर तीन हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह इसके आगे प्लस का चिन्ह, इसके आगे प्लस, तो plus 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 x square से एक में गुना करोगे तो यक्स स्क्वायर मिलेगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ आया आपको इसके सामने लिख देना है, तो x cube plus x square. अब यहाँ पे एक बड़ा सा लाइन खींचना है, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसका साइन चेंज करना है। तो ये प्लस है तो यहाँ पे आपको क्या कर देना है माइनस, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ पे क्या कर देना है माइनस। अब देखो यक्स क्यूब प्लस में आया, एक माइनस में एक्स क्यूब आया, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। अब उसके बाद अगला क्या है कि एक में से एक्स स्क्वायर घटाना है, तो ये कभी भी नहीं घटेगा क्योंकि इसके पीछे एक्स नहीं है, इसके पीछे एक्स है, यहाँ पे एक्स है, मतलब दोनों एक जाति का नहीं है। मान लो एक्स में से एक्स एक्स स्क्वायर घटाना है, तो मान लो ये टमाटर है, एक जो है वो टमाटर है, ठीक है, और ये एक्स स्क्वायर जो है वो मान लो आलू है। तो आलू में से टमाटर कभी घटेगा क्या? कभी नहीं घटेगा। टमाटर टमाटर में ही घटेगा, आलू आलू में ही घटेगा, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिख लोगे, तो जो सबसे बड़ा होगा, जैसे एक्स स्क्वायर है ना वेरिएबल वाला, इसको चर बोलते हैं, तो इसको सबसे पहले आगे लिख लो। तो एक्स इसको एक्स स्क्वायर के आगे माइनस लगा है तो आपको यहाँ पे लिखना होगा माइनस एक्स स्क्वायर, उसके बाद पीछे उसके पीछे क्या लिखना होगा प्लस वन, ये ऊपर वाला उतार लोगे यहाँ पे, ठीक है।
अब उसके बाद क्या करना है, फिर से वही प्रोसेस करना जो इसमें काम किए। अब भाजक के पहले पद से भा भा भाजक के पहले पद में आपको भाग लगाना है, यानी कि भाजक आपका यक्स है उससे भाग लगाना किसमें, भाजक भाजक के पहले पद में। तो मतलब पहला पद इसका क्या है, माइनस यक्स स्क्वायर, तो माइनस यक्स स्क्वायर कर लोगे। अब माइनस यक्स स्क्वायर का मतलब क्या होता है, माइनस यक्स इंटू यक्स, बट्टा में क्या लिखोगे, यक्स। अब एक यक्स से एक यक्स कैंसिल हो गया, आपके पास बचा क्या, माइनस यक्स, ठीक है। तो आप जो बचेगा उसको आपको यहाँ पे लिख लेना माइनस यक्स भागफल में। अब रिटर्न वही क्या करना है कि माइनस एक्स से गुना करना है यक्स प्लस वन में, तो यक्स प्लस वन में आपको गुना करना है किससे, माइनस यक्स से। तो सबसे पहले हम आपको बता दें यहाँ पर कि सबसे पहले इसमें चिन्ह का गुना करेंगे, तो ये माइनस है और इसके आगे प्लस है, इससे इसमें गुना करना है ना, तो ये माइनस इसके आगे प्लस, तो प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस। अब उसके बाद यक्स से यक्स में गुना करोगे तो क्या मिल जाएगा, यक्स स्क्वायर, ठीक है। उसी तरह इससे इसमें गुना करना है तो सबसे पहले साइन का गुना करेंगे, माइनस से प्लस में गुना करोगे तो माइनस हो जाएगा। अब यक्स से एक में गुना करोगे तो क्या मिलेगा, यक्स मिल जाएगा। अब जो चीज़ आया आप इस चीज़ को कहाँ लिखोगे, इसके नीचे, तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर हो जाएगा, उसके बाद माइनस यक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक लाइन खींच लेंगे हम अपने से। अब उसके बाद क्या करना है, साइन को चेंज करना है। अगले स्टेप में क्या करना है, साइन को चेंज करना है। तो ये माइनस है तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, प्लस, ये माइनस है तो यहाँ भी हम क्या कर क्या कर देंगे, प्लस। अब देखो ये माइनस एक्स स्क्वायर, अब ये प्लस एक्स स्क्वायर, तो दोनों क्या हो गया, कैंसिल। अब देखो यक्स यहाँ पे प्लस एक है और यहाँ पे प्लस एक्स है, तो एक में एक्स कभी जुटेगा, कभी नहीं जुटेगा। अभी तुरंत बताए कि एक प्लस एक्स करेंगे तो कभी नहीं जुटेगा, क्योंकि ये मान लो टमाटर और ये क्या हो गया, आलू, ये कभी आपस में नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, सबसे पहले एक्स वाले को लिख लो आगे, तो यहाँ पे एक्स हो गया, उसके पीछे क्या लिख लोगे, प्लस वन। अब क्या करना है, फिर से वही काम करना जो इस सब में किए थे। तो भाजक के पहले पद से भाजक के पहले पद में आपको भाग लगाना है, मतलब यक्स से भाग लगाना है यक्स में। तो यक्स से यक्स को काटोगे तो एक बार में कैंसिल हो जाएगा, तो जो बचेगा उसको कहाँ लिखना है आपको, भागफल में। यहाँ पे प्लस वन लिख लेंगे। अब प्लस वन से यक्स प्लस वन में गुना कराओगे, किसी भी संख्या में जब एक्स से गुना कराते हो तो वही संख्या रह जाता है, ठीक है ना। तो यक्स प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। अब इस देखो इसके नीचे वाले का साइन चेंज करना है, तो ये प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस, ये भी प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस। अब एक्स में से एक्स को घटाओगे तो क्या मिलेगा, खत्म, जीरो, ठीक है। अब एक में से एक को घटाओगे तो ये भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो अब यहाँ पे लिखना होगा भागफल, परीक्षा में भागफल और शेषफल पूछता है तो लिखना होगा आपको भागफल बराबर क्या आया, x square minus x plus one. अब शेषफल बराबर क्या आ गया आपका, शेषफल आपका क्या है इसमें, जीरो। यही आपका आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।